नया IBM 7 होसला है सहीचन रण मामले में सलमान खान की मुसीवते बढ़ती हुई नजर आ रही हैं सरकारी पक्ष ने इस मामले में दो गवाहों को कोट में पेश किया जिसमें मेडिकल अधिकारी और आटियो अधिकारी शामिल थे इन दोरों ने कोट में जो बयान दिया उससे सलमान खान पर आरोप तैय करना बेहत आसान हो सकता है सुबह लगभग 11 बजे सलमान खान अपनी दोनों बेहनों अलविरा और अर्पिता के साथ कोट पहुचे हिटन रन मामले में सरकारी पक्ष अपने दो एहम गवाहों को पेश करने वाला था पहले पेश हुए गवाह डी के बाला शंकर एफसल में असिस्टेंट केमिकल एनलिस्ट के तौर पर कई सालों से काम कर रहे है मैंने अलकोहल के हजारों टेस्ट किये हैं 1986 से काम कर रहा हूँ 30 सितंबर 2002 को मैं जूटी पर था उस दिन मेरे पास जेजे एस्पताल से टेस्ट के लिए एक बलट की बोतल आई बांदरा पुलिस स्टेशन से लेटर आया था शराब की मातरा कितनी है ठीक से जवाब नहीं देने पर मैं आपको हॉस्टाइल कह सकता हूँ कोई ऐसे गवा को धमका नहीं सकता पहले मैंने मॉर्फिल लाइन टेस्ट किया जो पॉजिटिव था खोन में 62 मिली शराब पाई गई थी मतलब 100 मिली लीटर खोन में 62 मिली शराब थी इस बयान से साफ हो गया कि हादसे की रात को सल्मान खान बहुत जादा नशे में थे उन्होंने जो रिपोर्ट बनाई थी उसमें बताया कि उनका 62 मिली ग्राम 100 में अल्कोहॉल कंटेंट पाया गया और मोटर वेकल आग का सेक्शन 185 बहुत साफ साफ कहता है कि अगर थोड़ा भी अल्कोहॉल ब्लड में पाया जाए तो वो मान लिया जाएगा कि वो इस मामले में दूसरे गवाह थे आटी ओ अधिकारी उन्होंने बयान दिया हादसे के बाद कार की पूरी तरह से जांच की गई थी कार के ब्रेक बिलकुल ठीक थे कार के कुछ इससे तूटे हुए जरूर थे लेकिन ब्रेक ठीक से काम कर रहे थे जाहिर है ये बयान भी सल्मान खान की मुश्किले बढ़ाने वाला है इस बयान से साफ है कि कार में कोई तक्नीकी खराबी भी नहीं थी आपको बता दे कि ये मामला साल 2002 का है जब आरोप लगे थे कि सलमान खान ने नशे की हालत में काल चलाई और सोते हुए लोगों को कुचल दिया इस हादसे में एक शक्स की मौत हो गई थी जबकि चाह लोग खायल हुए थे इस पुरे मामले में 19 गवाहों के ब्यान कोर्ट में दर्ज हो चुके है पौनसिक लाइब के अधिकारियों ने माना है कि खून के जो नमूने उनके पास आई थे उन नमूने में भी सहराब की मात्रा काफी ज़्यादा पाई गई है जिसके बाद सरकारी पर्च काफी मजबूर दिख रहा है हाला कि बचापश ने भी अपने दलीले रखी लेकिन किसकी दलीलों में कितना दम है ये तो कोर्ट है करेगा लंबा समय होने के बाद कोर्ट भी चाता है किस मामले का फ्रेसला जल्द से जल्द हो मुमबई से करेमेंट दिख विज़ा के साथ सवेग धुपता आई बेन सेवेन